अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel paramedics career. Recruitment of various group B and group C post for JIPMER Pondicherry December 2021। यहाँ पर जो है एडवर्टाइजमेंट जो है वो रिलीज़ हो चुकी है। इसकी डिटेल्स जो है यहाँ पर कुछ इम्पोर्टेंट डेट दी हुई है। Online registration of application available from 13 December 2021 यहाँ से स्टार्ट होके इसकी क्लोजिंग डेट जो है वो 5 जनवरी 2022 को 4:30 पीएम तक जो है ये ओपन रहेंगी। यहाँ पे इसके बाद जो है आपको हॉल टिकट जो है यहाँ वेबसाइट दी हुई है, वहाँ से 13 जनवरी को जो है आपको 2022 को आपको ये डाउनलोड करना है और एग्ज़ाम डेट जो रहेंगी वो 23 जनवरी यानी कि संडे के दिन जो है सिंगल शिफ्ट में 9 टू 11 एम इस जो है डेट में और टाइम में जो है आपकी एग्ज़ाम होंगी। इस तरह से जो है यहाँ पर आपको जो है डेट को फॉलो करते हुए आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो फिलअप करना है। यहाँ पर कुछ इम्पोर्टेंट जो है नोट्स दिए हुए हैं। Scheme of examination and skill test will be announce later. जो स्किल टेस्ट की जो रहेंगी वो आपको जो है बाद में अनाउंस किया जाएगा। जैसे कि मैं आपको आगे जो है पोस्ट बताने वाला हूँ, पोस्ट के अकॉर्डिंग जो है स्किल टेस्ट होता है। इसके अलावा जो है ये एडवर्टाइजमेंट की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। एप्लीकेशन करने से पहले पहले आपको एडवर्टाइजमेंट पूरी अच्छे से पढ़नी है। दो पोस्ट है, मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट और जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट। इसकी डिटेल यहाँ पर जो है दी हुई है, जैसे कि नंबर ऑफ वैकेंसी जो है MLT के लिए टोटल पोस्ट 12 है, अनरिजर्व के लिए 2 है और ओबीसी के लिए 2 है और एससी के लिए जो है 1 है और एसटी के लिए 7 है। और ग्रुप बी में ये आएगा और ग्रुप सी के लिए जो है जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए जो है टोटल पोस्ट जो है वो 8 है, जिसमें जो है अनरिजर्व के लिए 4 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 2 है और एससी के लिए जो है वो 2 है। इस तरह से जो है टोटल पोस्ट यहाँ पर आपको डिस्क्राइब किया हुआ है। ये दोनों पोस्ट के लिए जो है आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो फिलअप करना है। इसकी डिटेल भी मैं आपको आगे दे रहा हूँ।
इसके लिए जो है हम यहाँ पर देखेंगे कि क्वालिफ़िकेशन MLT के लिए जो है एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो है वो bachelor degree in medical laboratory science with two year relevant experience. जो लोग महाराष्ट्र से है वो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से जो बीपीएमटी करते हैं वो भी जो है ये डिग्री में ही आते हैं बीएससी MLT में, तो वो लोग भी ये जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो है पे स्केल जो है वो लेवल सिक्स पे दिया हुआ है सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग, जिसमें आपको जो है एज लिमिट जो है वो अप टू थर्टी ईयर्स जो है वो एलिजिबल है। मिनिमम एज जो है वो एटीन ईयर जो है कंप्लीट चाहिए at the date of closing date of applications की। वहाँ पर आप एटीन के अगर होते हो और आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप जो है ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। उसके अलावा P H P W D के लिए जो है वो अलग से जो है रिजर्वेशन होता है। इसमें जो है ये ग्रुप सी के क्वालिफिकेशन के लिए जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए ट्वेल्थ क्लास और equivalent qualification from recognise board और यूनिवर्सिटी। और इसमें जो है टाइपिंग स्पीड जो है वो थर्टी फाइव इंग्लिश और थर्टी जो है वो हिंदी चाहिए ओनली ऑन कंप्यूटर, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर इनका जो भी टाइपिंग का होता है वो सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई है, आप एडवर्टाइजमेंट में इसे देख सकते हो। इसमें पे स्केल जो है वो लेवल टू पर है और पे मैट्रिक्स जो है इसकी सेवन सी पी सी पे है। इसकी भी एज जो है वो अप टू थर्टी ईयर्स है। यहाँ पर दिया हुआ है candidate must have attain the minimum age of eighteen year as on closing date of registration five Jan twenty twenty two. यहाँ पर जो है वो एटीन कंप्लीट चाहिए, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है। इसके आगे हम देखेंगे ऑनलाइन आपको फॉर्म कैसे फिलअप करना है। ये सिर्फ ऑनलाइन मोड पर ही आपको जो है ये फॉर्म फिलअप करना है, जिसकी जो है online application user infra interface जो है वो एनेक्सचर सेवन में दिया हुआ है। इसमें आपको जो है ऑनलाइन यहाँ पे जो है वेबसाइट दी हुई है, ये वेबसाइट पे जो है आपको रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद आपको एडवर्टाइजमेंट को डिटेल में जो है आपको एक बार अच्छे से रीड करना है। और यहाँ पर दिया हुआ है the flow chart for filling application online given as appendix annexure seven in the prospect. ये प्रोस्पेक्ट अगर आप डाउनलोड करते हो तो वहाँ पे आपको जो फ्लो चार्ट दिया हुआ है, आप वहाँ पर जो है फ्लो चार्ट के अकॉर्डिंग जो है आप ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो कर सकते हो।
इसमें जो है फ़ीस दिया हुआ है। फ़ीस स्ट्रक्चर जो है, application fees for each category mention below to be paid by the candidate using any one of the following mode of payment, net banking, credit card, debit card, no other mode of payment will be accepted. यानी कि ये तीनों से ही आपको जो है वो करना है। इसमें कैटेगरी वाइज आपको जो है फ़ीस दी हुई है। अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस के लिए जो है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ जो है वो चार्ज है। ओबीसी के लिए भी फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ है और एससी एसटी के लिए ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ है और पीडब्ल्यूडी के लिए जो है उसके लिए कोई भी फ़ीस जो है नहीं है, वहाँ पे आपको जो है ये फॉर्म फ्री रहेगा। वेबसाइट लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से जो है वेबसाइट पे जाके आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भी फिलअप कर सकते हो और वहाँ से ये पीडीएफ को डाउनलोड करके आप पहले एक बार अच्छे से रीड भी कर सकते हो। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि ऑनलाइन एप्लीकेशन करने से पहले एक बार जो है इंस्ट्रक्शन को अच्छे से रीड कर लीजिए और कोई भी दिक्कत होती है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हो। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you and best of luck to all candidate.